पौधों में cytokinin की भूमिका। एक डॉट cytokinin कोशिका विभाजन को बढ़ावा देता है और आधुनिक शोध में अंग निर्माण का बहुत महत्वपूर्ण भाग है। दो, यदि cytokinin टॉक्सिन अनुपात उच्च बनाए रखा जाता है तो कैलस कलियों, तनों और पत्तियों को जन्म देता है। विशेषताओं वाले पौधों का चयन करने का एक उपकरण। चार डॉट भ्रूण उत्पत्ति। हालांकि कभी-कभी कैलस भ्रूण बन जाते हैं और एक भ्रूण बनाते हैं जो जड़ और अंकुर में विकसित होता है, जिसे भ्रूण जनन कहा जाता है। पाँच डॉट यदि परिपक्व सक्रिय पत्ती को काट दिया जाए तो वह chloroplast झिल्ली से क्लोरोफिल, आरएनए, प्रोटीन और लिपिड को संलग्न होने की तुलना में अधिक तेजी से खोना शुरू कर देती है, भले ही उसे पोषक तत्व और पानी उपलब्ध कराया गया हो। छह डॉट cytokinin कार्बन डाइऑक्साइड को रंध्र में प्रवेश करने की अनुमति रोककर बुढ़ापे पर एथिलीन की प्रेरक क्रिया को रोकता है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड बुढ़ापे को रोकता है। सात डॉट cytokinin युवा पत्तियों में खनिज स्थानांतरण करने में मदद करता है। पुरानी पत्तियों से पोषक तत्वों को हटाकर युवा ऊतकों की फ्लोएम परिवहन के लिए सिंक के रूप में कार्य करने की क्षमता को बढ़ाता है। आठ डॉट cytokinin परिपक्व पत्तियों से बीज, फूल और फलों में शर्करा, अमीनो एसिड और अन्य विलेय पदार्थों की गति को बढ़ाकर बीज और प्रजनन संरचनाओं में खनिज हस्तांतरण में मदद करता है। और डॉट cytokinin रोग के लक्षणों की प्रगति में मदद करता है। जंग रोग नेक्रोटिक क्षेत्रों का कारण बनता है। ये क्षेत्र अक्सर cytokinin के कारण तुरंत कई हरे स्टार्च युक्त कोशिकाओं से घिरे होते हैं, जब पत्ती का बाकी हिस्सा पीला और बूढ़ा हो जाता है। वे कवक के लिए भोजन भंडार बनाए रखने में मदद करते हैं और रोग के लक्षणों की आगे की प्रगति को प्रभावित करते हैं। दस डॉट cytokinin की बुढ़ापा रोकने की क्षमता कुछ कटे हुए फूलों और ताज़ी सब्जियों पर भी लागू होती है। ग्यारह यदि cytokinin को उसके ऊपर प्ररोह शीर्ष पर हावी गैर बढ़ती पार्श्व कली में जोड़ा जाता है तो पार्श्व कली अक्सर कुछ दिनों के लिए ही बढ़ने लगती है। बारह डॉट cytokinin ने बैक्टीरिया के कारण होने वाले फेसिएशन रोग में पार्श्व शाखा को बढ़ाता है। तेरह कोशिका दीर्घीकरण के कारण कोशिका विभाजन नहीं होता। यदि ऊतक युवा है और कोशिका विभाजन अभी भी हो रहा है तो यह पाया गया कि cytokinin कोशिका वृद्धि को बढ़ावा देकर विकास का कारण बनता है, न कि युवा पत्तियों, बीज पत्रों, गेहूं कोलोप्टाइल्स और तरबूज हाइपोकोटाइल में विभाजन कारके।
चौदह, chloroplast और क्लोरोफिल का विकास प्रकाश संचयन परिसरों, लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्सेस में जोड़े गए cytokinin द्वारा बढ़ाया जाता है। पंद्रह, प्रकाश के संपर्क में आने से कई घंटे पहले बीजपत्रों, एटियोलेटेड पत्तियों या बीजपत्रों में cytokinin मिलाने से दो मुख्य प्रभाव होते हैं। ए, यह विशेष रूप से granna निर्माण को बढ़ावा देकर chloroplast में एटियोप्लास्ट के विकास को बढ़ाता है। बी, यह क्लोरोफिल निर्माण की दर को बढ़ाता है। सोलह ऐसा माना जाता है कि गैररोगजनक कवक और बैक्टीरिया द्वारा cytokinin का उत्पादन पौधों के साथ पारस्परिक संबंधों को प्रभावित करता है, जैसे कि माइकोराइजा और रूट नोड्यूल का निर्माण। संरचना। cytokinin एक न्यूक्लियोसाइड फ्री बेस है जिसमें कार्बन और हाइड्रोजन से भरपूर एक साइड चेन होती है जो प्यूरीन रिंग के ऊपर से निकलने वाले नाइट्रोजन से जुड़ी होती है। जीटिन राइबोसाइड कई पौधों में अपेक्षाकृत प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला cytokinin है। चयापचय। cytokinin मेवलोनेट मार्ग का एक उत्पाद है और स्टेरोल्स, जिब्रेलिन, कैरोटीनॉयड और अन्य आइसोप्रेनॉइड यौगिकों का एक महत्वपूर्ण अग्रदूत है। आइसोपेंटाइल एमपी के साथ एक कॉम्प्लेक्स बनाता है जिसे आइसोपेंटाइल फॉस्फेट कॉम्प्लेक्स कहा जाता है और फॉस्फेट छोड़ता है। यह फॉस्फेट प्यूरीन रिंग के सी छह पर अमीनो नाइट्रोजन के साथ मिल जाता है। इसके बाद यह पूर्ववर्ती cytokinin द्वारा आइसोपेंटाइल एडेनोसिन बनाता है। निष्क्रियता। cytokinin का सेलुलर स्तर भी उनके क्षरण से प्रभावित होता है। यह दो प्रकार से होता है। ए, गिरावट मुख्य रूप से cytokinin ऑक्सीडेज द्वारा होती है, एक एंजाइम प्रणाली जो पांच कार्बन साइड चेन को मुक्त न्यूक्लियोसाइड और न्यूक्लियोटाइड में हटा देती है। बी, और जटिल संयुग्म गठन द्वारा cytokinin डेरिवेटिव के गठन से। वितरण। cytokinin कोनिफर, मॉस, कवक, भूरे शैवाल, लाल शैवाल और डायटम और बैक्टीरिया में मौजूद होता है। वे व्यापक हैं, पादप साम्राज्य में सार्वभौमिक नहीं है, लेकिन उनके कार्यों के बारे में बहुत कम जानकारी है। शैवाल में यह वृद्धि को बढ़ावा देता है। बैक्टीरिया और कवक cytokinin उन रोगाणुओं के कारण होने वाली रोग प्रक्रियाओं को प्रभावित करते हैं। गैर रोगजनक कवक में बैक्टीरिया पौधों के साथ पारस्परिक संबंध, माइकोराइजा और जड़ नोड्यूल का निर्माण करते हैं। संश्लेषण और परिवहन का स्थल।
व्यापक विचार यह है कि जड़ युक्तियां cytokinin को संश्लेषित करती हैं और इसे जाइलम के माध्यम से पौधे के सभी भागों तक पहुंचाती हैं। यह नई पत्तियों में संचय की व्याख्या करता है। फल और बीज जिनमें जाइलम का परिवहन होता है, वाष्पोत्सर्जन इसके परिवहन में मदद करता है। कार्रवाई की विधि। जड़ रहित छोटे पौधे परिवहन के लिए फ्लोएम का उपयोग करते हैं। cytokinin कोशिकाओं को उनकी दीवारों को बदलने का कारण बनता है जिससे वे अधिक प्लास्टिक बन जाती हैं और चीनी उत्पादन में कमी के परिणामस्वरूप स्फीति दबाव बढ़ जाता है, जिससे पानी का अवशोषण होता है जो विकास को गति देता है। मूली और ककड़ी के बीजपत्र। cytokinin जी चरण से माइटोसिस तक कोशिकाओं के संक्रमण को बढ़ाकर कोशिका विभाजन को बढ़ावा देता है।